आप जब भी PCIe laptop purchase करते हैं आप specification में जरूर देखे होंगे cache memory ये frequent use होने वाले data को store करता है ताकि जरूरत पढ़ने पर CPU के लिए ये available हो सके इसकी size बहुत छोटा होता है इसलिए इसमें ज़्यादा data store किया नहीं जा सकता तीन टाइब की cache memory होता है एक है L1, एक है L2 और एक है L3 L1 cache बहुत fast है ये processor chip में लगा होता है L2 cache processor chip के उपर लगा होता है कुछ cache में separate chip भी यूज होता है इसका memory capacity L1 से ज़्यादा है L3 cache L1 और L2 की performance को improve करने के लिए यूज होता है CPU frequently use होने वाले data को cache में search करता है अगर data मिल गया तो इसे हम बोलते है cache hit अगर data cache में नहीं मिला तो इसको हम बोलते हैं cache miss ये CPU की बहुत करीब होने की कारण इसकी speed बहुत fast होता है